आज मैं आपके साथ हाल ही में हिंदुस्तान में जनसंहार के आह्वान के खिलाफ बात करने आया हूँ। ये एक बहुत संजीदा मुद्दा है। जैसे कि हम सब जानते हैं, पिछले महीने यानी कि दिसंबर में 17, 18 और 19 तारीख को हरिद्वार में एक जलसा हुआ था, जिसमें तमाम संप्रदायों से, हिंदू संप्रदायों से साधु और अपने आप को संत कहने वाले कुछ लोग और कुछ और फिरका परस्त लोग आए थे, मौजूद थे और उन्होंने, उनमें से कई लोगों ने जनसंहार की आह्वान की थी। मैं इस बात को लाइटली नहीं कह रहा हूँ। उनमें से कई लोग, जैसे कि यति नरसिंहानंद गिरी, जो कि जूना अखाड़े के महामंडलेश्वर हैं, या महामंडलेश्वर प्रबोधानंद, या महामंडलेश्वर अन्नपूर्णानंद जैसे ये सब नाम ये अपने आप को देते हैं, उपाधि देते हैं। इन लोगों ने बिल्कुल साफ तौर पे कहा था कि भारत में रह, रहने, रहते हुए जो मुसलमान हैं, भारत में जो मुसलमान रहते हैं, उनको या तो हिंदू बनना पड़ेगा और कुछ ने कहा कि नहीं तो निकल जाना पड़ेगा, और अगर वो मौजूद रहते हैं तो फिर उनका कत्ले आम जनसंहार का कॉल उन्होंने दिया है। उन सबने ये कहा कि हिंदू शस्त्र उठाए और वार करें। आ, उनका कहना यह है, अभी वो कहते हैं सफाई देते हुए, कि ये उनकी आत्मरक्षा की ललकार थी। 80 प्रतिशत लोगों की जनसंख्या अगर किसी देश में हो और अगर वो किसी माइनॉरिटी पर, किसी अल्पसंख्यक पर जनसंहार का आह्वान करते हैं तो वो कभी भी आत्मरक्षा के नाम पे नहीं हो सकता। 14 या 15 प्रतिशत लोग 80 से ज्यादा प्रतिशत लोगों के खिलाफ उनकी अस्तित्व की मतलब को मिटा नहीं सकते हैं और ना मिटा सके। आ, हमारे इस मुल्क में तरह तरह के लोग रहते हैं, अलग अलग धर्मों के लोग रहते हैं, मजहब के लोग रहते हैं, इकट्ठा रहते हैं, एक साथ रहते हैं। हमारा, हमारे तमाम संस्कृति, हमारे तमाम सामाजिक ताना बाना सब मिला जुला है। वो इसमें से ये कहना कि कुछ लोगों को हम मार के निकाल देंगे या गाड़ देंगे, ये सिर्फ और सिर्फ जनसंहार का संकेत देता है। जनसंहार एक बहुत ही संजीदा जुर्म है। अंतर्राष्ट्रीय न्याय, इंटरनेशनल लॉ का पहला instrument in the twenty century United Nations के द्वारा इंटरनेशनल genocide convention था, जिसमें हिंदुस्तान, भारत भारत गणराज्य एक हस्ताक्षरी देश है। इसके तहत genocide या genocide का आह्वान करने वाला anyone who calls for genocide जो जनसंहार, कत्लेआम का का आह्वान करता है, वो एक बहुत ही संजीदा सीरियस क्रिमिनल मुजरिम है इन इंटरनेशनल लॉ और वो लॉ हमारे देश में लागू होता है। और अगर हमारी न्याय व्यवस्था या न्यायपालिका उस चीज को संजीदगी से नहीं डील करती है आने वाले दिनों में, हालाँकि पिटिशंस हैं सुप्रीम कोर्ट के सामने, तो फिर ये मामला दुनिया के तौर पे हमारे लिए एक शर्म की बात हो जाएगी। It will then reach and it has to reach the International Criminal Court. ये ललकार सिर्फ इस धर्म संसद में ही नहीं गई, दी गई। 19 दिसंबर को दिल्ली में एक ऑडिटोरियम में एक टीवी चैनल के जो मालिक हैं सुरेश चौहान की, उन्होंने एक शपथ दिलवाई जिसमें उन्होंने सबसे बुलवाया और बाद में बच्चों से भी बुलवाया कि वो मरने और मारने के लिए तैयार है। इस शपथ की उन्होंने एक झूठी गवाही दी कि ये शिवाजी का शपथ था। ऐसे कोई रिकॉर्ड्स नहीं है कि शिवाजी ने कभी मरने या मारने की शपथ किसी को दिलवाई थी। ये झूठ है, सरासर एक मक्कारी और मजाकिया भद्दा झूठ है। जनसंहार को हमें बहुत सीरियसली लेना है। दुनिया की हिस्ट्री में इस तरह के जनसंहार हुए हैं। The International Genocide Convention arises out of the experience of the Second World War, क्योंकि नाजी जर्मनी में यहूदियों का, रोमा लोगों का, विकलांग लोगों का और समलैंगिक लोगों का जनसंहार किया गया था कंसंट्रेशन कैंप्स में। उसके बाद भी जनसंहार हुए हैं, कंबोडिया में हुए हैं, रुवांडा में हुए हैं, बोस्निया हर्जेगोविना में हुए हैं। तमाम इन जनसंहार कैंपेन्स के पीछे कहीं ना कहीं हेट स्पीच और और इस तरह का नंगा जो हेट्रेड है, जो नफरत है, उसका हाथ रहा है। रुवांडा में रेडियो को इस्तेमाल करके लोगों ने नफरत फैलाया टूटसियों के के खिलाफ और उसके बाद जनसंहार हुआ। जो genocide वॉच नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके प्रेसिडेंट, उन्होंने हाल में एक बयान दिया है कि जिस तरीके से वो प्रिडिक्ट कर पाते थे कि रुआंडा में 1989 में उन्होंने प्रिडिक्ट किया था कि पाँच साल के अंदर अंदर यहाँ पे genocide होगा और वो हुआ, उसी तरह से वो वार्निंग, वो चेतावनी आज भारत और हिंदुस्तान को लेके दे रहे हैं कि यहाँ पे genocide के एडवांस्ड अर्ली साइंस हैं। हम सबको इसे बहुत ही सीरियसली लेना चाहिए। यह हम सबके जिंदगी और मौत का सवाल है, क्योंकि जनसंहार किसी को ऐसा कोई नहीं है जिस देश में जनसंहार होता है nobody is left untouched by it, either as a victim or as a perpetrator or as a witness. और मैं नहीं चाहता कि खास करके हमारे नौजवान इस गंदे, भद्दे और बहुत ही शर्मनाक चीज के अंदर अपने आप को खोता हुआ पाए। तो आइए हम सब मिलके जनसंहार के आह्वान के खिलाफ अपना आवाज बुलंद करें और ये मांग करें कि ये जितने भी गेरुआधारी दहशतगर्द हैं, जितने भी सैफरन टेररिस्ट्स हैं, जो कि Hindutva के नाम पे जनसंहार का आह्वान करते हैं, इन सब की कड़ी से कड़ी सजा हो, ये सब हिरासत में हो, इन सबको जेल का हवा बहुत दिनों तक आजमाना पड़े। नहीं तो अगर ऐसा नहीं होता है तो मैं कल्पना भी नहीं कर सकता हम कैसे अंधकार में अपने आप को धकेल देंगे। इसलिए आइए इस चीज को रोकते हैं अभी, बिना किसी देर या विलंब किए।